दोस्तों, एक ऐसी सीरीज जिसमें आप एक्शन भरपूर एंजॉय करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने जा रहा हूँ एक ऐसी वेब सीरीज के बारे में जिसका इंतजार आप बड़ी ही बेसब्री से कर रहे थे और फाइनली इस सीरीज को रिलीज कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने जा रहा हूँ gyeongseong Creature पार्ट टू के बारे में, जिसे फाइनली रिलीज कर दी गई है नेटफ्लिक्स पर। सीरीज में दोस्तों किसी भी तरह की सेक्सुअलिटी या फिर न्यूडिटी नहीं है और इस सीरीज को किसके साथ देखना है और नहीं देखना है यह मैं पूरी तरह से आपके ऊपर ही छोड़ता हूँ। इसे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ही रिलीज की गई है। इसके टोटल सात एपिसोड रिलीज किए गए हैं और हर एक एपिसोड लगभग 46 टू 56 मिनट की है, यानी कि इसकी हर एक एपिसोड बहुत ही ज्यादा लेंथी है। सीरीज की एक भी एपिसोड को आप स्किप करने की गलती बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि हर एक एपिसोड में कोई ना कोई इंटरेस्टिंग चीज दिखाई गई है। तो दोस्तों, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि सीजन वन में बहुत सारी चीजों को अधूरा छोड़ दिया गया था, यानी कि उन चीजों को ठीक तरह से एक्सप्लेन नहीं किया गया था और उन्हीं चीजों को इस बार सीजन टू में एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। आप साफ तौर पर कह सकते हैं कि सीजन वन में छोड़ी अधूरी चीजों को सीजन टू में कंप्लीट करने की कोशिश की गई है। सीजन टू में आप फिर से देखने वाले होते हैं योंग, जो कि अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंचना चाहती है। इसी बीच कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो कि इन सभी इन्फेक्टेड पीपल्स को मार देना चाहते हैं। सीरीज में देखने लायक यह है कि योंग अपनी जर्नी किस तरह पूरा करती है और लास्ट तक वो अपनी डेस्टिनेशन तक किस तरह पहुंचती है। सीरीज में आप अच्छा खासा एक्शन एंजॉय करने वाले होते हैं। एटलीस्ट इस सीरीज की एक भी एपिसोड आपको किसी भी जगह पर पकाने वाली तो बिल्कुल भी नहीं होती है। इसकी प्रेजेंटेशन बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। सीरीज की प्रेजेंटेशन आपको किसी भी जगह पर स्लो नहीं लगने वाली होगी और हर एक चीज़ इस सीरीज के आप बहुत ही ज़्यादा एंजॉय करने वाले होंगे, स्पेशली एक्शंस। तो दोस्तों, अगर मैं इस सीरीज को रेटिंग दूं तो मैं इसे रेटिंग दूंगा फाइव में फोर स्टार, क्योंकि दोस्तों ये सीरीज रही मेरे लिए काफी हद तक अच्छी। सीरीज के प्रेजेंटेशन अमेजिंग है। सीरीज ने मुझे किसी भी जगह पर बोर नहीं किया। सीरीज में जितना दिखाना चाहिए उतना ही दिखाया गया है। इस सीरीज में किसी भी तरह की कोई भी आलतू फालतू एपिसोड्स ऐड नहीं किए गए हैं, इसीलिए ये सीरीज मुझे और भी ज्यादा पसंद आए। तो दोस्तों, अगर आप सोच रहे हैं कि इस सीरीज को हम देखें या ना देखें, तो दोस्तों ये सीरीज वो तो जरूर देखें जो कि फैंटेसी और एक्शन सीरीज देखना बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि इस सीरीज में एटलीस्ट आप एक्शन बहुत ही ज्यादा एंजॉय करने वाले होते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आज का ये सिंपल रिव्यू आपको पसंद आया होगा। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।